Hi everyone, welcome back with another blog. कैसे हो आप सब? एंड आई होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो मैं हूँ श्वेता और यहाँ पे यूएस में रहती हूँ और मैं हूँ एक स्टूडेंट और एक full time mom, full time student हूँ। और मैं अपने स्टडी को कैसे मैनेज करती हूँ, पूरे घर के जो काम होते हैं, as a house wife, as a home maker, as a mom, as a wife, you can really understand कि हम हाउस वाइफ को कितने सारे घर के ही इतने सारे काम होते हैं कि हम इमेजिन नहीं कर सकते। और जब भी आप घर में किसी के किसी भी कोना में जाओ, आपको कुछ ना कुछ काम पड़ा हुआ मिलेगा ही। और हमें अपने घर अच्छा ऑर्गेनाइज ना हो तो हमें अच्छा ही नहीं लगता। और हम चाहे कितने भी थके हों, हमें लगता है पहले वो काम ख़त्म कर लें, फिर जाके हम दूसरा काम करेंगे। तो हमारे लिए घर का हर एक कोना और घर का हर एक काम और घर में रहने वाले सभी लोग उतने ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं जितना इम्पॉर्टेंट हमें हमें खुद को भी नहीं देते हैं। तो चलिए आज के इस ब्लॉग में यही सब मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और कुछ भी कुछ भी अच्छा लगे तो please like share and subscribe कीजिएगा। मैं अपने इस चैनल में मॉमी लाइफ शेयर करती हूँ और स्टूडेंट लाइफ भी शेयर करती हूँ। मैं अपनी पढ़ाई कैसे मैनेज करती हूँ और मैं यहाँ पे बहुत दिनों से पढ़ाई कर रही हूँ, तो मेरी पढ़ाई चल ही रही है और मैं जॉब भी कर रही थी, बट मेरी पढ़ाई को भी कंप्लीट करना था। तो मैं last year eight nine month job की थी, Internship की थी और वो सब करने के बाद मैं फिर छोड़ दी क्योंकि मुझे अपने पढ़ाई पे फोकस करना था, क्योंकि जॉब की वजह से मैं पढ़ाई नहीं कर पा रही थी और बहुत सारे कोर्सेज बैकलॉग चले गए थे और मुझे वो कंप्लीट करना है। और जब तक मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाए तो मैं एक अच्छी जॉब पकड़ के अपना सेटल हो जाऊं जॉब करने के लिए, क्योंकि एक साथ घर भी देखना, जॉब करना, फिर पढ़ाई करना, इट्स नॉट पॉसिबल और बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता था। तो इसलिए मैंने जॉब छोड़ दिया और मैंने सबसे पहले पढ़ाई पे फोकस किया है। और मैं सोच रही हूँ इसको जितनी जल्दी हो अपने पढ़ाई को कंप्लीट करूँ। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एसोसिएट डिग्री ले रखी हूँ, उस पे ही मुझे जॉब मिला था, बट मैं अपनी पढ़ाई को एक्सटेंड करना चाहती थी। तो मैं उस अपने जो फील्ड में की हूँ उसी फील्ड में मैं बैचलर करना चाहती थी और बैचलर मेरा होने ही वाला है। और मेरे पास इंडिया की भी Bachelor's Degree है और बस वन और टू सेमेस्टर बचे हुए हैं मेरे बैचलर कंप्लीट होने में, तो मेरा हो ही जाएगा। और मैंने एमएस के लिए भी एप्लीकेशन दे दिया है कॉलेज में और मेरा जैसे ही ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा और मैं जॉब लेने के बाद मैं एमएस के लिए पढ़ाई करूँगी। और वो हार्डली ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा वो कंप्लीट होने में, जितना तीन चार साल लग जाता है बैचलर ख़त्म करने में, एमएस करने में हार्डली एक साल लगते हैं। और वो ज़्यादा क्रेडिट का भी नहीं, सिक्सटी क्रेडिट का होता है और Bachelor's Degree जो होता है वन ट्वेंटी क्रेडिट का है, तो वो लेंदी है, बट मास्टर डिग्री फटाक से मिल जाएगा, मतलब <laughs> फटाक से नहीं, उतनी मेहनत तो लगेगी ही, बट लेकिन यस क्रेडिट ऑफ आवर कम है और और आराम से मुझे लगता है मैंने अपनी, अपना एप्लीकेशन दे दिया है, मुझे कॉलेज से बस अप्रूवल मिल जाए तो एमएस में मेरा एडमिशन भी हो जाएगा। तो पढ़ाई तो कंटिन्यू मुझे रखना ही है, उसके साथ साथ ही घर के सारे काम ये सब भी और पढ़ा, और यहाँ पे अकेले सारा काम मैनेज करना थोड़ा सा कभी कभी डिफ़िकल्ट होता है, बट कर लेते हैं क्योंकि करना खुद को ही है। और जब भी आपको सैटरडे संडे तो टाइम मिलता ही है, आप जॉब करो या पढ़ाई करो, वीकली एक दिन मिलता ही है, तो आप अपने घर को ऑर्गेनाइज कर लो। तो वही ये संडे का दिन है या कौन सा दिन है मुझे याद नहीं है, मैंने ये ब्लॉग जो है थोड़ा पहले शूट की थी और उसी समय मैंने ये ब्लॉग को एडिट नहीं कर पाई थी because of मेरे एग्ज़ाम उस समय आ गए थे तो मैं नहीं कर पाई थी। तो इस ब्लॉग को मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने living room को ठीक कर रही हूँ क्योंकि कभी-कभी थोड़े-थोड़े टाइम में आप अपने घर को चेंजेस, सेटिंग जो है ना चेंजेस करते रहो ना तो थोड़ा अच्छा लगता है और लगता है आपको कुछ सामान ना भी खरीदे तो फिर भी आपको चेंजेस और फ्रेशनेस फील होती है। तो आप मुझे फ्रीक्वेंट देखोगे मेरे घर में हर एक पाँच या छः महीने में मैं सेटिंग चेंज करती रहती हूँ, थोड़ा बहुत भी चेंज कर देती हूँ ना तो एक अच्छा लगता है, एक डिफरेंट सा फील आता है कि अच्छा चलो कुछ तो इसके सामान उधर पे, उसके सामान इधर पे, तो थोड़ा अच्छा लगता है देखने में। तो मैं वही कर रही हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले सोफ़ा ये सब के अंदर जो होता है ना, ये बहुत सारा यहाँ पे डस्ट था, बहुत सारा जब यहाँ पे हम भी कुछ खाती है पूरा स्नैक्स ये सब उसके अंदर गिरा पड़ा था, तो मैं सब इसको वैक्यूम कर करके निकाल रही हूँ। बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर चली जाती है, पेन हो गया, पेंसिल हो गया, वो सब मुझे यहाँ से बहुत सारा मिला, बहुत सारे रबड़ बैंड मिले इसके अंदर से और इन सबको मैं कर देती हूँ क्लीन क्योंकि वैक्यूम करने से नहीं ये बिल्कुल आसानी से निकल जाता है। और उसके पहले मैंने पूरा वैक्यूम किया और उसके बाद जो मेरे ब्लाइंड्स थे उस पर भी बहुत सारे डस्ट हो जाते हैं, तो इस वाले वैक्यूम में ना एक सक्शन पावर है, जस्ट ब्लाइंड पे एक बार इस तरह से घुमाती हूँ, ब्रश जैसा बना हुआ है और उससे सारा जो ब्लाइंड पे जो भी थोड़ा बहुत जो डस्ट होता है ना वो सब सारा निकल के आ जाता है। तो अभी मैंने अपने टीवी का अरेंजमेंट भी चेंज कर दी, उस तरफ से मैं इस तरफ कर दी जिस तरफ मेरा ब्लाइंड्स है तो ठीक लग रहा है ये बीच में। और उसके बाद मैंने यहाँ पे साइड लैंप लगा दी और उसके साथ एक छोटा सा यहाँ पे जो प्लांट सब है मेरे पास वो इधर उधर रखा रहता है, तो अभी यहाँ टीवी के पास लगा दी हूँ तो देखने में थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। और उसके साथ साथ एक छोटा मोटा जो मेरे पास डेकोर का पीस है वो सब यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ कर दी। मेरे पास उतना कुछ डेकोरेशन का है नहीं, पर जो भी है मैं उसी में सारा इधर उधर करके थोड़ा सा अच्छा लुक बना देती हूँ। और बहुत सारे बोर्ड गेम थे, ये सब बोर्ड गेम को मैं एक जगह रख देती हूँ। जब यहाँ पे बैठते हैं हम लोग शाम को, कभी बोर्ड गेम खेलना होता है, जेंगा खेलना होता है, तो ये सबको मैं यहीं पे रखती हूँ और यहाँ से खेलना भी आसान होगा। और उसके पहले मैंने टीवी में आपने देखा कि ये जो टीवी स्टैंड है इसके बहुत सारे मेरे फ़ाइल थे, फोल्डर थे, बुक्स थे जो यूं ही पड़े हुए थे, बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे थे। इन सब सबको मैंने निकाला, कार्टून में पैक किया और इन सब सबको मैंने ऊपर ना एटिक में डाला। और यहाँ पे मैंने सब कुशन ये सब लगा दी हूँ। थोड़ा सा आ, ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, अभी थोड़ा बड़ा बड़ा लग रहा है। और टीवी जो है ना इस तरफ आ गया है ना, तो दोनों साइड से बैठ के आप एकदम सामने सामने देखो और बहुत अच्छा लगेगा। और मेरे मंदिर के पास भी अभी जगह बहुत खाली हो गया है, तो इस तरह से मैंने अरेंजमेंट कर दिया है। क्योंकि पहले ये एल शेप का सोफ़ा है, आप इसको बीच से निकाल भी दो तो ये ना दो पार्ट में बन जाता है और बहुत ही अच्छा से अभी थोड़ा बड़ा लग रहा है बैठने वाला एरिया। तो एक सोफ़ा इस साइड कर दी और एक सोफ़ा इस साइड कर दी, तो दो पार्ट में हो गया। तो यहाँ पे आम भी मुझे दी थी ये वाला जो छोटा सा आता है ना टाइम, मैं वन मिनट टाइम मेजरिंग का, वो बोली यहाँ पे लगा दो, तो मैं वो भी वहाँ लगा दी हूँ। और उसके साथ साथ मैं यहाँ पे एक ये फ्लावर लेके आई थी, जब वॉक करने जाती हूँ ना बहुत सारा रहता है, तो वो लेके आई थी, तो बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने उसको पानी में डाल दिया। और आम भी अपना बहुत सारा जो बुक रीडिंग करती है उसको मिडल में रख के, और जो भी हमारा थ्रो ये सब था वो सबको मैंने फोल्ड किया और स्टार्ट की पूरा वैक्यूम करना। और एक बार कुछ भी काम आप स्टार्ट करो ना तो बहुत गंदा हो जाता है। और नीचे मैं सिर्फ उस लिविंग एरिया में मैं स्टार्ट की, पर वो करते करते ना पूरा ये गंदा हो गया। और मैंने पूरा वैक्यूम की, सभी कारपेट पे की, और उसके बाद मैंने यहाँ पे पोछा लगाने के लिए आ गई। और एक बार स्टार्ट करो पोछा लगाने बहुत टाइम लगता है, किचन एरिया में, फिर हो गया आपके लिविंग एरिया में और सीढ़ियों पे बहुत थोड़ा टाइम लगता है मुझे पोछा लगाने में। थोड़ा सा ये नीचे का एरिया बड़ा है इस कारण से, अगर छोटा रहे तो वो जल्दी जल्दी से हो जाता है। तो चलिए ये पोछा लगा लेते हैं और बाकी के जल्दी से सारा काम ख़त्म करते हैं।
और इतने सारे काम करने के लिए, इतने सारे चेंजेस करने के लिए थोड़ा बहुत मोटिवेशन चाहिए होता है। तो मैं क्या करती हूँ ना, इतने सारा काम करने के टाइम में या तो जब मुझे पढ़ने का होता तो मैं पढ़ाई के कुछ लेक्चर ये सभी लगा के रखती हूँ का का ईयरफोन में। अगर नहीं है वो सब, नहीं मन है तो मैं तो पॉडकास्ट सुनती हूँ। मैं, मुझे पॉडकास्ट सुनना बहुत ज़्यादा पसंद है। पॉडकास्ट में क्या होता है ना, बहुत सारे इतने बड़े बड़े लोग आते हैं ना, इतने इंटेलेक्चुअल लोग आते हैं ना, और इतनी सारी अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं ना, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है पॉडकास्ट सुनना, और मैं बहुत लोगों का पॉडकास्ट सुनती हूँ। और उसके साथ साथ ही मुझे मोटिवेशन चैनल में सिर्फ संदीप माहेश्वरी का चैनल बहुत ज़्यादा पसंद है, उनका ही चैनल मैं बहुत सुनती हूँ और पॉडकास्ट सुनती हूँ। जय शेट्टी का भी पॉडकास्ट सुनती हूँ। तो मेरे टीवी पे आप देख सकते हैं संदीप माहेश्वरी का चल रहा है और इनके मैं सारे सेशन देखती हूँ, सारे सेशन सुनती हूँ। और तो ये सब सारा करते करते मेरा पूरा सफाई हो गया है। अभी चलिए मैं आपको दिखाती हूँ मेरा लिविंग रूम जो है किस तरह से हो गया, मैंने सेट कर दिया है इस तरह से। इधर इस तरफ मंदिर हो गया मेरा, इसे गिटार रख दी और मेरे टीवी पे यहाँ पे चल रहा है संदीप माहेश्वरी का ये। और उसके साथ साथ ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा बैठ के देख रही थी कि सामने से टीवी देखने में कैसा लग रहा है, बट बहुत बहुत अच्छा लग रहा था। अभी मुझे लगता है इनकी वीडियो ऑलमोस्ट सभी इंडियन सुनते हैं, सभी लोग इनको एडमायर करते हैं। इतना ज़्यादा ये मोटिवेशनल, इनमें हर एक बात में इनकी मोटिवेशन होती है। तो मुझे तो लगता है मैं ही एक ऐसी नहीं हूँ, सभी लोग सुनते हैं इनकी मोटिवेशन स्पीच।
तो जब यही करना है तो उसको पहले स्टेप में याद करने की जरूरत ही क्या है? तो इसका मतलब आज आप जो भी पढ़ रहे हो, जो भी कर रहे हो, रट रहे हो, उस पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लगता है कि उसका क्या यूज है।
और इनके चैनल पे आजकल बहुत ज़्यादा एआई की बातें हो रही है और 10 साल में एआई कैसे हमारे सोसाइटी में क्या इम्पैक्ट करेगा, हमारे जॉब पे क्या इम्पैक्ट करेगा, उसके बारे में बात होती है। बहुत ही इंटेलेक्चुअल बात होती है, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। और आने आने वाला समय मुझे भी लगता है कि एआई अभी पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि एआई में आप जितना ज़्यादा अच्छा होगे उतना ये होगा। पर मुझे नाम ही सुन के डर लगता है कि इतना टफ होगा क्या होगा। बट कोई नहीं, जैसे जैसे टाइम हर चीज़ का आता है, लोग वैसे वैसे हर एक स्किल्स एक्वायर करते हैं। मैं भी जैसा मुझे कॉलेज में मिलता जाएगा वैसे मैं आगे करती जाऊंगी। तो इसी के साथ मेरा सारा काम ख़त्म करने के बाद इतना ज़्यादा स्वेटी हो गई, गई बाथ लेके आई, बात करने के बाद पूजा की, पूजा करने के बाद रात का खाना बनाई और खाना बनाने के बाद हस्बैंड आ गए थे ऑफिस से, तो चाय बनाई और हलवा बनाई, आम्बी के लिए दी मिल्क और हलवा, और हम लोग खाए चाय और हलवा और तो एक रस खाए, क्योंकि मैं पूरा दिन बहुत ज़्यादा भूख लग गया था इतना काम करते करते। तो ये सब मैं करके ख़त्म की और खाते खाते मैंने अपना शाम का लैपटॉप भी ऑन की थी और कॉलेज का वही सब देख रही थी जो <laughs> एज यूजुअल मुझे अपने असाइनमेंट प्रोजेक्ट देखने होते हैं, तो वही मैं यहाँ पे देख रही हूँ और चाय भी पी रही हूँ। और जब घर पूरा इतना क्लीन हो ना तो आपको, आप खुद ही फील कर सकते हो, बड़ा अच्छा लगता है। और फिर मैं रात के डिनर में यही बनाई थी, रोटी सब्जी सैलेड, थोड़ा मैंगो था, चटनी था। और यही था आज के इस ब्लॉग में फ्रेंड। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो please like share and subscribe. Thank you so much for watching. मिलते हैं फिर से एक नई ब्लॉग के साथ। Till then bye.